हेलो गुड मॉर्निंग किड्स, ये है आपकी एक्टिविटी शीट और आज हम इसमें करेंगे page number three zero three nine, write the correct time. यहाँ पे वॉचेस दिए हुए हैं, आपको यहाँ पे उसका टाइम लिखना है, ठीक है। ये जो क्लॉक है उसमें ये वाला जो हैंड, जो बड़ा हैंड होता है उसको हम बोलेंगे मिनट हैंड, जो स्मॉल हैंड होता है वो बोलेंगे हम आवर हैंड, मतलब वो घंटे घंटे घूम, घंटे के बाद वो धीरे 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 घूमेगा। जो ये वाला जो हैंड है वो धीरे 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 सब जगह पे जाके वापस ट्वेल्व पे आएगा, ठीक है। चलो अभी ये जो बिग हैंड होता है वो ट्वेल्व पे होता है और स्मॉल हैंड थ्री पे आएगा, तो हम उनको क्या बोलेंगे, थ्री ओ क्लॉक हुए हैं। क्या कहेंगे, थ्री ओ क्लॉक। तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री। वैसे ही देखो यहाँ पे मिनट हैंड है वो ट्वेल्व पे है और आवर हैंड है वो टेन पे है, तो कितने हुए, टेन ओ क्लॉक। तो यहाँ पे लिखेंगे हम टेन। ये है जो बिग हैंड है वो ट्वेल्व के ऊपर ही आएगा, जो स्मॉल हैंड है वो घूमता रहेगा। तो स्मॉल हैंड कहाँ पे है अभी, सिक्स पे, तो कितने हुए, सिक्स ओ क्लॉक हुए, तो हम लिखेंगे यहाँ पे सिक्स। अभी ये बताइए आप, ये बिग हैंड है वो ट्वेल्व पे है और स्मॉल हैंड एट पे है, तो क्या हुआ, एट ओ क्लॉक। ठीक है, आप भी वैसे ही लिख के मेरे को सेंड कर देना।